जाना कि मॉन्ट्री पॉलिसी का अनाउंस्मेंट हुआ, एलान हुआ कुछ देर पहले और कोई बदलाब नहीं किये गए हैं ब्याश्तरों में लेकिन उसके अलावा बड़ी बाते कौन-कौन सी है पॉलिसी में से आने वाले वक्त में क्या स्टैंस रहने वाला है, क्या-क्या जिकर किया है गवर्नर साहब ने अपनी संबोधन में, तमाम डीटिल्स हमारी सहयोगी पूजा त्रिपाठी हमको समझा रही है, पूजा बताएं आर्बियाई की मॉन्ट्री पॉलिसी की आज की हाइलाइट्स क्या रही? वैसा ही एनॉंस्मेंट भी हुई, FI24 का जो पूरा रिपोर्ट कार्ट था अभी तक की एकॉनोमिक स्थिति कैसी रही, वो इस अपनी कॉमेंट्री में सामने रखे और इसके अलावा ग्रोथ का अनुमान और महंगाय की अनुमान में भी कोई बहुत नेगिटिव सप्राइ आगे आने वाले समय में दिख रहे हैं कच्छे तेल के प्राइज को लेकर खाने पीने के जो महंगाय के आंक्रे हैं उसको लेकर थोड़ा वो कंसर्ण रेस कर रहे हैं और उनका कहना है कि जब तक महंगाय के आंक्रों को लेकर एक कमफर्टेबल सिती नहीं आ जाती है, 4% मह बे गवर्नर का भी देखने को मिला है, हाला कि काफी सारे पॉस्टिक पॉइंट्स भी उन्होंने हाइलाइट कि उनका कहना है कि पिछले 9 महीने में महंगाई दर में कमी आई है, और LCR, लिकुरिटी को लेकर भी वो कंफर्टेबल सिचुएशन में हैं और LCR की समीक्षा कर है कि foreign reserve भी काफी मजबूत नजर आ रहा है, तो आगे के लिए भी अगर कोई बहुत बड़ी दिकते global front पर हुई, तो भारत और इंद्या की economy एक comfortable situation में है, उसके साथ जूजने के लिए, तो एक कुछ इंपॉर्टन बाते हैं यहां पर RBI की policy में इस बार highlight हुई, और उनका क ना हुआ है, और दुनिया भर में public debt जिस तरीके से बढ़ रहा है, भारत में भी यह trend देखने को मिल रहा है, वो चिंता की बात है, इस वज़े से उन्होंने यहां पर तमाम financial institution को, बैंकों को थोड़ा सा तरक रहने की भी राए दी है, overall बात करे, policy अनुमान की मताविकी थी कि इस एहम जानकारी के लिए पूज़ा आपका, चलिए बढ़ते हैं आगे और कुछ सवाल लाए